नमस्कार दोस्तों, आज के इस नए वीडियो में एक बार फिर से आपका स्वागत है। दोस्तों, आप सभी को बेरोजगारी भत्ता का फॉर्म भरने का बेसब्री से इंतजार है, तो बेरोजगारी भत्ता का ऑनलाइन फॉर्म भरना स्टार्ट हो चुका है एक अप्रैल से। आज जो कि एक अप्रैल है, आपको मैं इस वीडियो में पूरा ऑनलाइन फॉर्म फिलअप करके दिखाऊंगा कि कैसे आपको ऑनलाइन फॉर्म फिलअप करना है। Step by step online form fill up करके दिखाऊंगा। तो चलिए स्टार्ट करते हैं बिना देर किए ऑनलाइन फॉर्म कैसे भरना है। बेरोजगारी भत्ता का फॉर्म भरने के लिए पहले आपको अपने मोबाइल के गूगल या क्रोम में जाना है। उसके बाद देखिए C W W W dot berojgari bhatta dot C G dot N I G type करना है। टाइप करेंगे, जैसे ही टाइप करेंगे उसके बाद इस प्रकार से बेरोजगारी भत्ता योजना आपको दिखेगा। यहाँ आपको टाइप कर, यहाँ आपको क्लिक करना है। जैसे ही क्लिक करेंगे इस प्रकार से नया पेज ओपन होगा। नया पेज ओपन होगा। उसके बाद आप देखेंगे इस प्रकार का आपके पेज पर आएगा नया खाता बनाए। नया खाता बनाए, इस पर आपको क्लिक करना है। नियम और शर्तें इस प्रकार से दिया गया है जिसे आप स्वयं पढ़ सकते हैं। इसको मैं कई बार बता चुका हूँ। तो आपको क्या करना है, नया खाता बनाना है। तो नया खाता बनाने के लिए आपको नया खाता पर क्लिक करना है। जैसे ही क्लिक करेंगे इस प्रकार से नया पेज ओपन होगा। देखिए नया खाता बनाए। अब यहाँ क्या होगा, मोबाइल नंबर आपको टाइप करना है। मोबाइल नंबर जैसा कि देख रहे हैं, यहाँ आपको मोबाइल नंबर फिल करना है। मोबाइल नंबर फिल करने के बाद आपको ओटीपी भेजे पर सेंड कर देना है। ओटीपी भेजे पर क्लिक करेंगे तो इस प्रकार से देखिए आपको मोबाइल पर लिखा आएगा कि ओटीपी सफलतापूर्वक आपके मोबाइल नंबर पर भेज दिया गया है। तो अब आपको यहाँ ओटीपी को फिल करना है। जैसे कि हम ओटीपी फिल कर लेते हैं। देखिए फाइव नाइन सिक्स सेवन ये ओटीपी आया हुआ है, फाइव नाइन सिक्स सेवन। आपको यहाँ फिल कर लेना है five nine six seven, five nine six seven. अब क्या करना है, ओटीपी सत्यापित करें। उसके बाद ओटीपी सत्यापित करें। अब आपको क्या करना है, आपको अपना ईमेल आईडी डालना है। ईमेल आईडी डाल करके फिर क्या करना है, पासवर्ड में कम से कम आठ अक्षर होना चाहिए, जिनमें कैपिटल अक्षर हो, एक लोअर अक्षर हो, एक अंक हो और एक इनमें से इस प्रकार के लेटर होना चाहिए। तो मैं आपको पासवर्ड बना करके दिखाऊंगा। देखिए पहले हम ईमेल आईडी डाल लेते हैं। इस प्रकार एक कैपिटल लेटर होना चाहिए, एक लोअर अक्षर होना चाहिए, एक अंक होना चाहिए और इनमें से अल्फ़ा न्यूमेरिक जो दिखाया गया है इनमें से कम से कम एक होना चाहिए। पासवर्ड हो गया। पासवर्ड बनाने के बाद आपको क्या करना है, सेव करना है। उसके देखिए छत्तीसगढ़ बेरोजगारी भत्ता में आपका खाता सफलतापूर्वक बन गया है। आवेदन करने के लिए पंजीकृत मोबाइल नंबर और पासवर्ड प्रविष्ट करके लॉगिन करें। इस प्रकार देखिए आपके स्क्रीन पर ऐसा लिखा आएगा, छत्तीसगढ़ बेरोजगारी भत्ता योजना में आपका खाता सफलतापूर्वक बन गया है। आवेदन करने के लिए आपको क्या करना है, लॉगिन पासवर्ड करना है। अब आपको क्या करना है, देखिए यहाँ से आप देखिए ये हो गया। अब होम पर जाएंगे। देखिए क्या करना है, इस पर क्लिक करेंगे। देखिए साइड में आपको कॉर्नर पर दिख रहा होगा ये थ्री एरो दिख रहा है, ये ये थ्री वाला, इस पर आपको क्या करना है, क्लिक करना है। जैसे इस पर आप क्लिक करेंगे इस प्रकार से होम पर आ जाएंगे। होम पर कर देना। होम पर करने के बाद देखिए आप अपना मोबाइल नंबर डालेंगे और जो पासवर्ड बना है उसको लॉगिन करना है। देखिए अब क्या करेंगे, यहाँ मोबाइल नंबर टाइप करना है और मोबाइल नंबर टाइप करने के बाद आप जो पासवर्ड बना है उसको फिर से डालना है। फिल करने के बाद आपको लॉगिन पर क्लिक कर देना है। जैसे ही लॉगिन पर क्लिक करेंगे इस प्रकार से देखिए आपका प्रोफाइल आ जाएगा। ठीक है, प्रोफाइल आ गया। देखिए अब आपको क्या करना है, देखिए जो है नाम आधार कार्ड के अनुसार आपको फिल करना है। ठीक है, अब देखिए यहाँ इस प्रकार देखिए आप अपना नाम और आधार नंबर डालेंगे तो इस प्रकार इंटरफेस आएगा आपके मोबाइल पर। आपका आधार नंबर और राशन कार्ड डाटाबेस से सत्यापित हो चुका है। राशन कार्ड नंबर इस प्रकार से ऑटोमेटिक आ जाएगा। मैं अपना आधार नंबर प्रस्तुत जमा करता हूँ, स्वेच्छा से इसके लिए सहमति देता हूँ। इस पर आपको जैसे ये क्लिक कर देना है। क्लिक करने के बाद आपको क्या करना है, प्रोफाइल सुरक्षित करे ऐसा आपको क्लिक कर देना है। जैसे ही आप इस प्रकार से क्लिक करेंगे प्रोफाइल अपडेट हो गया है। ये देखिए अब आपका प्रोफाइल सुरक्षित हो गया। कृपया छत्तीसगढ़ बेरोजगारी भत्ता में आवेदन करें। इस प्रकार से आपके मोबाइल पर फिर से स्क्रीन पर आ जाएगा कि आपका प्रोफाइल सुरक्षित हो चुका है, कृपया छत्तीसगढ़ बेरोजगारी भत्ता योजना में आप आवेदन करें। देखिए अब आगे बढ़ते हैं। पुनः आपको इस कॉर्नर पर जाना है। देखिए ये थ्री लाइन वाला दिख रहा है, इस पर आपको क्लिक करना है। जैसे ही क्लिक करेंगे देखिए अब आपको दिख रहा है कई ठो ऑप्शन दिख रहा है, डैशबोर्ड, आवेदन करें, आवेदन डाउनलोड करें, आवेदन की स्थिति जाने, रोजगार स्वरोजगार की स्थिति अपील करें। तो अब आपको क्या करना है, आवेदन करना है। तो आवेदन करना है तो आवेदन करें पर क्लिक करना है। देखिए जैसे ही आवेदन करें पर क्लिक करेंगे इस प्रकार से आपका फिर से नया पेज मिलेगा। अब देखिए अब आपको क्या करना है, आवेदन फॉर्म अपना इसमें नाम डालना है, जन्मतिथि, लिंग, वैवाहिक स्थिति, जाति, दिव्यांग, रोजगार पंजीयन क्रमांक, रोजगार पंजीयन दिनांक, ठीक है, रोजगार पंजीयन क्रमांक फिल करना है, रोजगार पंजीयन दिनांक, परिवार की वार्षिक आय जो आपके इनकम सर्टिफिकेट में दिया रहेगा, उच्चतम शैक्षणिक योग्यता चुने, आप इसमें से किस में है, बारहवीं, स्नातक, स्नातकोत्तर, B M B S, polytechnic, अन्य जो भी हो, अन्य दोगे तो आपको ठीक है क्या योग्यता है ये डालना पड़ेगा। अगर इसमें से आप जो इसमें दिखाया गया है उसमें से नहीं रहेगा, अन्य सेलेक्ट करेंगे तो आपको यहाँ क्या कर देना है, जो अन्य योग्यता आपके पास है उसको फिल करना है। उसके देखिए अपना पता डालना है, चुनिए जो जिला है, शहरी, ग्रामीण, नगर निगम, पंचायत, ये सभी डिटेल फिल करना है। उसके बाद आपको अपना बैंक डिटेल जानकारी अप, देना है। फिर आपको क्या करना है, दस्तावेज अपलोड करना है। तो दस्तावेज अपलोड में क्या करना है, आवेदक का फ़ोटो 500 के बी का होना चाहिए, रोजगार पंजीयन क्रमांक, इस प्रकार से आप क्या करेंगे, रोजगार दो वर्ष पूर्व का पंजीयन अद्यतन नवीनीकृत रोजगार पंजीयन आय प्रमाण पत्र होना चाहिए। फिर इसका भी साइज़ 500 के बी होना चाहिए। उसके बाद इनकम सर्टिफिकेट होना चाहिए, इसका साइज़ 500 के बी का होना चाहिए, पीडीएफ होना चाहिए, ठीक है। उसके छत्तीसगढ़ मूल निवासी प्रमाण पत्र, इसका भी साइज़ 500 के बी होना चाहिए। मूल निवासी प्रमाण पत्र अपलोड करना है। देख यहाँ सेलेक्ट करेंगे, चूज करेंगे, उसके बाद छत्तीसगढ़ मूल निवासी यहाँ अपलोड करेंगे, ऐसा करेंगे, ठीक है। पहले अपलोड करोगे, पहले यहाँ सेलेक्ट करोगे, उसके बाद अपलोड कर दो, ऐसा करोगे तो फिर सेव होता जाएगा। उसके देखिए दसवीं प्रमाण पत्र अंक सूची, तो चूज करें, ठीक। उसके दसवीं का प्रमाण पत्र अपलोड कर, पहले चूज करोगे, चूज फाइल करोगे, यहाँ जब आ जाएगा तो आपको क्या करना है, सिर्फ पीडीएफ फाइल ही सपोर्ट करेगा, ठीक है। पहले आपको चूज करना है, चूज हो जाएगा, यहाँ दिखने लगेगा जब, उसके बाद आपको क्या करना है, यहाँ अपलोड करे पर क्लिक कर देना है। उसके देखिए कौशल प्रशिक्षण हेतु कोर्स से संबंधित अधिकतम तीन सेक्टर, आप कौन सा इसमें से कौन सा जो सेक्टर है उसमें आप प्रशिक्षण लेना चाहते हैं, तो आपको इस पर क्लिक करना है। कोई सा भी तीन, कम से कम तीन सेक्टर आपको चयन करना है, जैसे कि इसमें दिखाया जा रहा है unarmed security guard, office assistant, जो भी हो, इसमें बहुत सारे ऑप्शन हैं। इन ऑप्शन में से आपको जो है क्लिक कर लेना है, तीन ठो, कम से कम तीन ठो आपको करना है। उसके बाद देखिए आवेदक के द्वारा घोषणा। अब देखिए मुझे वर्तमान में किसी भी प्रकार का रोजगार स्वरोजगार प्राप्त नहीं है। मुझे ज्ञात है कि एक परिवार से एक ही सदस्य को बेरोजगारी भत्ता की पात्रता होगी। यदि मेरे परिवार से एक से अधिक सदस्य को बेरोजगारी भत्ता स्वीकृत होता है तो मेरे द्वारा इसकी सूचना संबंधित जनपद नगरीय निकाय को दिया जाए। मतलब इसमें पूरा जो जानकारी दिया गया। उसके बाद आपको क्या करना है, इस पर मैं घोषणा करती हूँ या ऊपर है ना दी गई जानकारी मेरे विश्वास के अनुसार सही है, इस प्रकार से अब आपको यहाँ जो दिख रही है बटन, इस पर आपको क्या कर लेना है, टिक कर लेना है, ऐसा क्लिक करेंगे। उसके बाद फाइनल सबमिट पर आपको क्लिक कर देना है, फाइनल सबमिट पर <clears throat> क्लिक करेंगे। जैसे ही आप फाइनल सबमिट पर क्लिक करेंगे, देखिए इस प्रकार से ऑप्शन आएगा। एक बार अंतिम रूप से देने के बाद डेट प्रविष्ट डेटा में किसी भी प्रकार का कोई परिवर्तन नहीं होगा, क्या आप सहमत हैं? तो आप जो है बारीकी से फॉर्म फिलअप कर लेंगे, उसके बाद ही आप क्या करेंगे, इसको ओके करेंगे। अगर आप फाइनल सबमिट कर देंगे तो फिर बाद में किसी भी प्रकार की कुछ चेंजेस नहीं होगा, इसलिए फॉर्म जो है सावधानीपूर्वक भरेंगे। यदि आपको समझ नहीं आता है तो आप चॉइस सेंटर, सीएससी या जहां ऑनलाइन फॉर्म फिलअप किया जाता है वहां जा कर के आप फॉर्म भरवा सकते हैं, ठीक है। तो आप जो है फॉर्म सावधानीपूर्वक भरेंगे, किसी भी प्रकार की कोई जब जो है जल्दीबाजी नहीं करना है।
बीच बीच में आप फॉर्म फिलअप करने के बाद सेव एज ड्राफ्ट पर क्लिक कर लेंगे। सेव एज ड्राफ्ट पर क्लिक करने का फ़ायदा क्या है, जैसे आप सेव एज ड्राफ्ट पर क्लिक करेंगे तो आपका जो है डाटा सुरक्षित होता जाएगा, पुनः से आपको फॉर्म भरना नहीं पड़ेगा। इसलिए सेव एज ड्राफ्ट पर क्लिक करते जाना बीच बीच में अगर फॉर्म फिलअप कर लेते हैं उसके बाद, क्योंकि यदि पुनः फिर से आप फॉर्म स्टार्ट करना चाहेंगे तो जब लॉगिन करेंगे तो सेव एज ड्राफ्ट रहेगा, तो आप जहां से फॉर्म फिल कर लिए रहेंगे वहीं से पुनः ओपन हो जाएगा। देखिए इस प्रकार चूज फाइल किए, चूज फाइल पर जैसे आपके स्क्रीन पर ऐसा लिखा आएगा इमेज ये। अब आपको क्या करना है, आवेदक का फोटो अपलोड अपलोड करें, इस पर आपको क्लिक करना है। आवेदक के फ़ोटो पर क्लिक करेंगे तो इस प्रकार से फ़ोटो सफलतापूर्वक अपलोड हो गया है आएगा। अब आपको क्या कर देना है, जैसे आपके ये दिख रहा है ओके, इस पर आपको क्लिक कर देना है। फिर इस प्रकार देखिए आपके स्क्रीन पर ये फ़ोटो अपलोड हुआ आएगा। अब इसी प्रकार रोजगार पंजीयन का करना है, फिर अपना सभी डॉक्यूमेंट का बारी बारी से करना है अपलोड। जब आप पीडीएफ फाइल बनाएंगे उस टाइम आप नाम लिखेंगे, उसमें डॉट नहीं डालना है। डॉट डालेंगे तो आपके पीडीएफ को एक्सेप्ट नहीं करेगा। जैसे कि देखिए अब मैं आपको सेलेक्ट करके दिखा रहा हूँ निवास प्रमाण पत्र। जैसे चूज फाइल पर क्लिक करेंगे, चूज फाइल पर क्लिक करेंगे, इस प्रकार से आपको पूछेगा, आप फाइल में जाएंगे, आप जहाँ सेव किए रहेंगे, जैसे कि मान लो मैं अपने मोबाइल इसमें ओकेन स्कैनर पर सेव किया हूँ, तो देखिए ओकेन स्कैनर पर आपको जो निवास लिखा रहेगा निवास, तो देखिए इस प्रकार से एन के निवास। आपको यहाँ क्या करना है, किसी भी प्रकार के डाट नहीं लगाना है। ये लास्ट में डाट ऑटोमेटिक लगता है पीडीएफ के पहले, लेकिन बीच में आप डाट नहीं लगाएंगे तभी आपके पीडीएफ को एक्सेप्ट करेगा। उसके देखिए सेलेक्ट हो गया निवास प्रमाण पत्र एन के निवास। अब आपको क्या करना है, अपलोड करे पर क्लिक करना है। जैसे अपलोड करेंगे तो स्क्रीन पर पुनः आएगा, देखिए निवास प्रमाण पत्र सफलतापूर्वक अपलोड हो गया है। अब देखिए फिर से आगे आप आएंगे, अब आपको बारी बारी से सभी को ऐसे अपलोड कर लेना है। इस प्रकार देखिए हमारा सभी जो है अपलोड हो गया है। रोजगार पंजीयन प्रमाण पत्र, आय प्रमाण पत्र, निवास प्रमाण पत्र, दसवीं का और बारहवीं का। ये अब आपको कौशल प्रशिक्षण सेलेक्ट करना है, इसमें से कौन सा आप जो है सेलेक्ट करना चाहते हैं, तो कम से कम तीन ठो आपको सेलेक्ट करना है। अब देखिए इसमें आपको ये भी देखने को मिलेगा कि आवेदक भौतिक सत्यापन की तिथि को अपने समस्त संबंधित मूल प्रमाण पत्रों के साथ उपस्थित होना सुनिश्चित करेंगे। मतलब आप जो ऑनलाइन फॉर्म फिलअप करें वे सभी डॉक्यूमेंट को लेकर के आपको जाना रहेगा। अब देखिए यहाँ हम क्लिक करते हैं मैं घोषणा ऊपर। अब आपको क्या कर देना है, फाइनल सबमिट करना है। फाइनल सबमिट करेंगे तो किसी भी प्रकार की कुछ चेंजेस नहीं होगा। इस प्रकार से अब आपको क्या कर देना है, ओके कर देना है।
देखिए उसके बाद आप यहाँ जा कर के आवेदन डाउनलोड करें, यहाँ जा कर के आप आवेदन अपना आवेदन डाउनलोड कर सकते हैं। इस प्रकार से आप अपना आवेदन डाउनलोड कर सकते हैं। उसके बाद देखिए आप जो है आवेदन की स्थिति जानना चाहते हैं तो आवेदन की स्थिति जान सकते हैं। देखिए इस प्रकार से सत्यापन के लिए लंबित है आपकी, लंबित है, कृपया प्रतीक्षा करें। इस प्रकार से आप जो है आवेदन की स्थिति देख सकते हैं। तो दोस्तों आशा करता हूँ कि आपको जो है आल बेरोजगारी भत्ता का फॉर्म कैसे फिलअप करना है ये जानकारी समझ आया होगा। तो thank you for watching. यदि आपको किसी भी प्रकार की कोई डाउट होता है तो कमेंट करके।